Hello all, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science, आज आपके लिए लेकर आई हूँ topic wise videos of outcomes of democracy. देखो, ये वाला चैप्टर जो है वो आपको बोर्ड में भी आने वाला है, प्लस इस चैप्टर के साथ में ना एक प्रॉब्लम है, एक परेशानी है। क्या परेशानी है कि जब हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं ना, पहली बार में तो हमको समझ नहीं आता कि चैप्टर कहना क्या चाहता है, है ना। दूसरा ऐसा कि चलो फिर भी थोड़ा बहुत धक्का मार के कि चलो बोर्ड में आने वाला है तो हम सोचते हैं कि कर लेते हैं, थोड़ा जहाँ से भी आंसर याद हो जाए ऐसा कर लेते हैं कोशिश। तो ये प्रॉब्लम जो है वो बेसिकली मेरे को इस चैप्टर में देखने को मिलती है कि शुरुआत में जब भी हम इसको अप्रोच करने की कोशिश करते हैं, हमको खुले दिल से एक्सेप्ट नहीं करता, ये दूर भागता जाता है। हम सोचते हैं कि समझे और ये कहता है नहीं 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 नहीं, तो हमको समझ में नहीं आता है, है ना, कि आखिर में ये चैप्टर कहना क्या चाह रहा है। तो मैंने थोड़ा सा एफर्ट दे के फिगर आउट करने की कोशिश की, कुछ शब्दों को जमाया जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि चैप्टर कहना क्या चाह रहा है। कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं, कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं, ये रियलिटी है और इसको एक्सेप्ट करने की जरूरत है कि वो चैप्टर ऐसे होते हैं कि आपको उसके अंदर आपका एफर्ट देना पड़ेगा, वो पहले पढ़ते से नहीं आपको समझ में आ जाएंगे। वो चैप्टर आपको के दिमाग को थोड़ा सा यूटिलाइज करेंगे और जब आप उसको पढ़ने की कोशिश करोगे ना, समझने की कोशिश करोगे, तो आपको समझ में आएगा हाँ, बहुत ईजी है, ये बोलना चाह रहा था इस चैप्टर के अंदर, क्योंकि हमको यूजुअली इतने ईजी की आदत नहीं होती है। तो ये ऐसा वाला चैप्टर है कि ये काफ़ी इजी है, हमको इतने इजी की आदत नहीं है, तो हम इसमें डिफिकल्टी ढूंढते रहते हैं कि क्या दिमाग लगाए हम इसके अंदर। इसमें आपको ज़्यादा फालतू का दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ईजी है। एक समझ लो एक आंसर जैसा ये चैप्टर है, एक सवाल है और उसके ऊपर ये चैप्टर जो है वो बनाया गया है। क्या सवाल है मैम? तो देखो, सवाल एक में से कई सारे सवाल जो है वो निकले हुए हैं और इस वीडियो को पढ़ना और इस वीडियो को समझना काफ़ी ज़रूरी है before we start this chapter, नहीं तो आपको पूरा चैप्टर समझ में ही नहीं आने वाला। एक एक करके ना आपको इस चैप्टर के अंदर टॉपिक दिए हुए हैं। तो जो पहला ओवरव्यू वाला पेज है ना, वो ओवरव्यू वाला पेज आपको बताता है कि हमने ना डेमोक्रेसी के बारे में बहुत सारा कुछ पढ़ लिया। जब से civics शुरू हुआ है तब से आप डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ रहे हो। डेमोक्रेसी ऐसी है, वैसी है, ऐसा होता है, वैसा होता है, ये फंडामेंटल राइट देती है, राइट ये वाले फलाना राइट देती है, ये फलाना चीज़ देती है, ऐसे फ़ायदा होता है डिक्टेटरशिप से, ऐसे अच्छी है, मोनार्की से ऐसे अच्छी है, आपको फ़ायदे ही फ़ायदे बताती है। डेमोक्रेसी को वर्क करने का तरीका हमने क्लास सेवेंथ के बाद से शुरू किया था, तो मतलब अभी तक हम यही पढ़ते आ रहे हैं। नाइन्थ में भी हमने यही पढ़ा, अब टेंथ में भी आपके जितने भी चैप्टर थे तो डेमोक्रेसी से ही जुड़े हुए थे, है ना। तो <clears throat> by the end, by the end ये वाला टॉपिक आपको दिया हुआ है एनसीईआरटी में, जिसमें ये बात की गई है, मतलब पहले तो पूरा सारा कुछ बता दिया, फिर अब इस चैप्टर में ये बेसिकली ऐसा कहते हैं एनसीईआरटी वाले, या रियल लाइफ में चीज यही है, ये आपको कहता है कि ऐसा क्या है कि डेमोक्रेसी अच्छी है, है ना। मतलब आप ये सोचो कि जो आपने इतने सालों से डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ा है ना, ये चैप्टर उस सारी चीज को सम अप करेगा। समझ में आ गई बात? पूरा जो भी आप पढ़ के आए हो ना, आपको उसको इस चैप्टर के अंदर एक समरी की तरह समझ लेना है। तो ये बेसिकली आपका चैप्टर होने वाला है, है ना। अब चैप्टर का नाम क्या है, हम यूजुअली क्या करते हैं, चैप्टर शुरू करते हैं तो हम नाम को ब्रेक कर लेते हैं ताकि चैप्टर में क्या है हमको और आसानी से समझ में आ जाए। Outcomes of democracy चैप्टर का नाम है। आउटकम्स मतलब क्या, क्या रिजल्ट आए हैं डेमोक्रेसी के, है ना। डेमोक्रेसी के रिजल्ट ही समझ लो, आउटकम्स मतलब रिजल्ट ही होता है, है ना। तो डेमोक्रेसी के क्या रिजल्ट हैं, बेसिकली हमको डेमोक्रेसी की इस चैप्टर के अंदर एग्जाम लेनी है, फिर आखिरी में हम डेमोक्रेसी को क्या करेंगे, उसका रिजल्ट देंगे। समझ में आई बात? तो पहली बात तो ये कि इसको एग्जामिन करने की जरूरत ही क्यों है, डेमोक्रेसी को रिजल्ट देने की जरूरत ही क्यों है, ये सवाल हमारे दिमाग में खड़ा होता है, है ना। तो बस वही सवाल जो है वो पूरा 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 आपको इस चैप्टर के अंदर बताया हुआ है कि क्यों डेमोक्रेसी को असेस करने की जरूरत है। पहले तो हम इसके बाद वाला जो वीडियो है ना उसके अंदर हम देखेंगे कि डेमोक्रेसी को असेस करने की ज़रूरत क्यों है, और अगर ज़रूरत है, मैं बताऊंगी आपको कि ये ज़रूरत है डेमोक्रेसी को असेस करने की, तो फिर हम कैसे डेमोक्रेसी को असेस कर सकते हैं, उसको पहले टॉपिक में कवर कर लेंगे। फिर जो अगले वाले सारे टॉपिक है कि अकाउंटेबल है गवर्नमेंट, लेजिटिमेट है, रिस्पॉन्सिव है, फिर एक एक करके सोशल इक्वालिटी कैसे लेके आती है, अकोमोडेट कैसे करती है, पावर्टी और इनइक्वालिटी से कैसे डील करती है, तो वो एक एक टॉपिक जो है उसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, डेमोक्रेसी को दूसरी गवर्नमेंट से कंपेयर करेंगे हर टॉपिक के अंदर, है ना। और फिर बताएंगे कि डेमोक्रेसी इसलिए अच्छी है, फिर दूसरा टॉपिक उठाएंगे, फिर कंपेयर करेंगे, फिर बोलेंगे डेमोक्रेसी इसलिए अच्छी है, फिर बताएंगे, फिर कंपेयर करेंगे, फिर बोलेंगे डेमोक्रेसी इसलिए अच्छी है। समझ में आ गई बात? तो पूरी तरीके से हम डेमोक्रेसी को समराइज करने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। कुछ बेसिक सवाल है कि डेमोक्रेसी करती क्या है, तो इसके जस्ट बाद वाला जो वीडियो रहेगा, है ना, how do how do we assess democracy, तो उसमें पहले हम डिस्कस करेंगे why is the need to assess democracy, जिसका सवाल यह है व्हाट डज डेमोक्रेसी डू। फिर उसके बाद में हम देखेंगे कि हम डेमोक्रेसी से क्या क्या रिजल्ट एक्सपेक्ट करते हैं कि डेमोक्रेसी इस तरीके की होनी चाहिए, वो सारी बात करेंगे। और फिर हम देखेंगे कि ये जो हमारी एक्सपेक्टेशन है डेमोक्रेसी से वो फुलफिल होती भी है या नहीं होती है। और लास्ट में हम देखेंगे वो जो सारे टॉपिक्स हैं कि ये ये हमारी एक्सपेक्टेशन है, अब इस एक्सपेक्टेशन पे डेमोक्रेसी कैसे खड़ी हुई। तो जो सारे आपके टॉपिक है ना, जो मैंने अभी आपको नाम लिए थे, इनइक्वालिटी एंड सोशल जस्टिस वाला, सोशल अकोमोडेशन वाला, है ना, और भी बहुत सारे जो टॉपिक है आपको अलग अलग पूरे के पूरे दिए हुए हैं, वो सारे क्या है, हमारी एक्सपेक्टेशन है डेमोक्रेसी से। फिर हम हर टॉपिक में देखेंगे कि हमारी एक्सपेक्टेशन है डेमोक्रेसी इस पे कैसे खरे उतरी है और ये इसलिए अच्छी है, डेमोक्रेसी कैसे खरी उतरी है ये इसलिए अच्छी है, ये एक्सपेक्टेशन है डेमोक्रेसी ऐसे खरी उतरी है इसलिए अच्छी है। समझ में आ गई बात? तो पूरी तरीके से आपका चैप्टर इस तरीके से होने वाला है। थोड़ा सा शब्दों में कठिनाई आपको हो सकती है, लेकिन पूरा ओवरव्यू चैप्टर का आप देखोगे ना तो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। सबसे पहले जो पहला वाला पैराग्राफ आपको दिया हुआ है उसको समझना कि क्या बताया हुआ है। मैंने आपको बता ही दिया है, लेकिन मैं हर बार कहती हूँ सुनने के बाद में एक बार रीड ज़रूर मार लिया करो और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, पूरा दिमाग में आपको बैठ जाएगा। आप बोलोगे कि मैम हमको नहीं समझ आता तभी तो आपके पास में आए, अरे तो मैं तो समझा दिया ना आपको, मैंने आपको समझा दिया हिंदी में पूरा, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि सुनने के बाद में भी थोड़ा सा कुछ डाउट हमको रह जाता है। तो जब आप रीड कर लेते हो ना तो दोनों चीज का मिश्रण होके चीजें एकदम परफेक्टली दिमाग में बैठ जाती है। इसके बाद में हम हमारे अगला वाला जो वीडियो है उसके अंदर हम इन सवालों को डिस्कस करेंगे, है ना, एक एक करके हम सारे सवालों को डिस्कस करेंगे और बात करेंगे कि किस तरीके से डेमोक्रेसी हमारी एक्सपेक्टेशन पे खरी उतरती है या नहीं। I hope introduction आपको चैप्टर का अच्छे से समझ में आ गया है। चैप्टर जो है वो पूरी तरीके से डेमोक्रेसी की समरी होने वाला है। Magnet Brains पे इसी तरीके से इसी तरीके से आपको सारी चीजें अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, और जो चीज आपको एनसीईआरटी में दी हुई है सही तरीके से, लेकिन वो हमारे दिमाग में नहीं घुसती कि क्या उसके पीछे का लॉजिक है, क्यों दिया हुआ है, वो समझाने के लिए हम आपके लिए ही खड़े हुए हैं, है ना। और आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर करेंगे कि कैसे चीज़ें होती है, क्या होती है, क्यों होती है, फलाना ठिकाना सब कुछ, ठीक है। तो सारी चीज़ों की हम बात करने वाले हैं, अच्छे से पूरा चैप्टर हम समझेंगे। सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। दो वीडियो दिखा के आपसे पैसे बिल्कुल नहीं मांगे जाएंगे, ना ही आपको कोई सा कूपन कोड यूज़ करना है, कुछ नहीं करना। बैठो बढ़िया आराम से, अपनी कॉपी किताब लो, अपने पेन उठाओ, नोट्स बनाओ, सारी चीज़ें आपको टेस्ट पेपर, कंसेप्ट वीडियो से लेके टेस्ट पेपर तक, एग्जामिनेशन तक हम आपका हाथ पकड़ के आपके साथ में खड़े हैं, ठीक है। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में और सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर जाएं, सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाए, ठीक है। प्लेलिस्ट में भी सारी चीज़ें नाम से एकदम डली हुई है, सारी चीज़ों को एक्सेस करो, बढ़िया से पढ़ाई करो। मिलते हैं अगले वीडियो में।